नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि भूगोल के अंतर्गत एक काफ़ी महत्वपूर्ण अध्याय है जिसमें परीक्षाओं में इसे प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। आइए देखते हैं, आज के इस वीडियो में देखेंगे डेविस के अपरदन चक्र सिद्धांत के बारे में। डेविस ने अपरदन चक्र सिद्धांत पे किन बातों को बताया था उनके बारे में देखेंगे और देखेंगे अपरदन चक्र का सिद्धांत आखिर है क्या, इसको लेकर के वैज्ञानिकों के मत क्या रहे, उन सभी पहलुओं पर हम इस पर चर्चा करेंगे। तो फिलहाल आइए देखते हैं डेविस का अपरदन चक्र सिद्धांत। सबसे पहले मैं बता दूं, डेविस जो थे वो अमेरिकन भूगोलवेत्ता थे। इन्होंने क्या किया था, अमेरिका के पेंसिल्वानिया के क्षेत्र में खोज करते शुरू पहुंच गए। पेंसिल्वानिया का क्षेत्र आप देखेंगे तो अमेरिका के आप देखेंगे तो पश्चिमी सॉरी पूर्वी हिस्से पर दिखेगा, जो अपलेशियन पर्वत का क्षेत्र है उसमें इन्होंने अपलेशियन पर्वत में कुछ चीज़ों को देखा, उसके आधार पर इन्होंने कुछ निष्कर्ष निकाले। निष्कर्ष निकालने के बाद में इन्होंने अपना एक सिद्धांत प्रस्तुत किया जिसको हम अपरदन चक्र के सिद्धांत के नाम से जानते हैं। अपरदन है, चक्र है, चक्र आखिर इसमें क्या है, अपरदन किसका हो रहा है, इन बातों को हम इसमें लेकर के चलेंगे। तो आइए देखते हैं अपरदन चक्र सिद्धांत डेविस का। ये इनका जो सिद्धांत है हर जगह पर अलग-अलग तरीके से लागू होता है, लेकिन सिद्धांत वही है, उसको अप्लाई आप कहीं भी, आप अरावली पे भी कर सकते हैं, उसको अप्लाई आप ड्रेकेंसबर्ग पे भी कर सकते हैं, उसको अप्लाई आप कहाँ कर सकते हैं, हिमालय में भी कर सकते हैं, और अपलेशियन वगैरह किसी भी पर्वत श्रेणी पे उसको आप अप्लाई कर सकते हैं। उसकी अवस्था के अकॉर्डिंग हम उसके बारे में हम देखेंगे। तो आइए देखते हैं इन्होंने बताया क्या था। इन्होंने बताया, इनका नाम जो था विलियम मॉरिस डेविस था। ये 1989 में अपना एक क्या किया, अपना एक मत प्रस्तुत किया जिसको बताया इन्होंने अपरदन चक्र का सिद्धांत। इन्होंने पर्वतों को, जिन्होंने खोजबीन जब इन्होंने की तो पर्वतों के बारे में इन्होंने कई निष्कर्ष निकाले। पर्वतों को देखा, जब आप कोई चीज़ देखते हैं तो देखने के बाद में क्या होता है, आप अगर जो देखेंगे तो नॉर्मल में क्या दिख रहा है, मार्कर दिख रहा है, लेकिन अगर जो आप पहली दृष्टिया में देखेंगे तो ये मार्कर है, लेकिन जो कोई नहीं जानता है क्या है, तो आप ऐसे देखेंगे कि बस एक मार्कर है। लेकिन जब आप इसको और दूसरी नज़रिए से देखेंगे तो आप इसके अंदर क्या दिखेगा, इसको आप कई नज़रों से देख सकते हैं। इसके आपको इसमें छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स आपको भी दिख सकते हैं, इसकी संरचना कैसी वो देख सकते हैं, इसमें क्या-क्या कैसे कैसे वो देख सकते हैं। इसको और डीप में जाएंगे तो अंदर इंक वगैरह दिखेगी, सब कुछ आपको, और अंदर जाएंगे तो आपको रिफिल वगैरह भी दिख जाएगी, पेन की क्या रिफिल है, सब कुछ आपको इसमें दिख जाएगा। कहने का मतलब ये है कि बस किसी चीज़ को नज़रिए से देखने की ज़रूरत है, आपको दिखेगी हर चीज़। उन्होंने कुछ अलग नज़रिए से उसको देखने की कोशिश की और उन्होंने उसके पर्वतों को लेकर के कुछ चीज़ें बातें बताई। तो उन्होंने बातें क्या बताई, उन्होंने पर्वतों की अवस्थाओं का भौगोलिक चक्रण प्रस्तुत किया। जैसे कोई पर्वत धीरे धीरे बनता है, हम लोग देखते हैं कि कोई पर्वत है वो नवीन वलित पर्वत है। कहीं हम लोग पढ़ते हैं कि अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है, जैसे हम अरावली के बारे में हम लोग जानते हैं कि अवशिष्ट है, मतलब किसी जमाने में पुराने पर्वतों की श्रेणी में आता है, लेकिन वो किसी जमाने में तो नया जरूर रहा होगा, पुराना भी कभी नया तो जरूर होता है। तो कहें इसी की अवस्थाओं के आधार पर उन्होंने बताया, उन्होंने पर्वतों की अवस्थाओं का भौगोलिक चक्र प्रस्तुत किया कि जैसे हम लोग छोटे होते हैं, बड़े होते हैं, बूढ़े होते हैं, फिर मर जाते हैं, उसी तरीके से आप देखेंगे तो एक चक्र हमारा क्या चलता है, एक हम देखेंगे साइकिल के तौर पे हम क्या करेंगे, फिर कहने का मतलब है कि अवस्थाओं के आधार पर हम उसको देखेंगे कि छोटे हुए, बड़े हुए, फिर क्या हुए।
फिर एक कंडीशन ऐसी आएगी कि सबका अंत तो होता ही है, उसी तरीके से हर चीज़ का अंत होता है तो पर्वतों का भी अंत होगा। तो उन्होंने पर्वतों को चक्र प्रस्तुत किया, किसके आधार पर? भौगोलिक चक्र के आधार पर प्रस्तुत किया। जिनका चक्र था वो अपरदन पर आधारित था। इन्होंने जो पर्वतों का चक्रण बताया वो अपरदन पर आधारित था, उन्होंने बताया। उन्होंने पर्वतों की अवस्थाएं भी बताई। जैसे मैंने एक मनुष्य की अवस्थाएं होती हैं, पहले युवा अवस्था, फिर प्रौढ़ावस्था, फिर वृद्धावस्था, तीन स्टेज में होती हैं। लेकिन उसी तरीके से पर्वतों की भी क्या होती है, अवस्था होती है। पहले जो पर्वत होते हैं नए नए बनते हैं, बनने के बाद में धीरे धीरे क्या होता है वो यु प्रौढ़ावस्था में चले जाते हैं। प्रौढ़ावस्था के बाद में फिर अरावली की जैसे बन जाएंगे, क्या हो जाएगा वो वृद्धावस्था में चले जाएंगे। तो ये क्या इन्होंने तीन इसकी स्टेज बताई, किसकी अवस्थाओं मतलब कि पर्वतों की। लेकिन किसी पर्वत को प्रभावित करने वाले किसी भी लैंडस्केप, कोई भी ऐसा क्षेत्र, दृश्यमान क्षेत्र हो, उसको प्रभावित करने वालों में या कहें उसको निर्माण और विकास में तीन प्रक्रियाओं का मूल योगदान होता है। वो तीन प्रक्रियाएं कौन-कौन सी हैं आप याद रखिए। हो सकता कभी आपके ऑब्जेक्टिव में भी पूछ लिया जाए कि डेविस के त्रिकट में कौन शामिल नहीं है। तो आइए देखते हैं, उसमें संरचना है, प्रक्रम है और अवस्था है। संरचना मतलब वो स्ट्रक्चर बना कैसे, प्रक्रम मतलब प्रोसेस उसमें चल कैसे रहा है, कौन कौन से उसमें प्रोसेस चल रहे हैं, और उसकी अवस्था कैसी है, जो मैंने बताया वो युवावस्था में, प्रौढ़ा में, वृद्धावस्था में। ये तीन उन्होंने बताया, स्ट्रक्चर, प्रोसेस और स्टेजेस से प्रभावित होता है। मतलब कोई भी लैंडस्केप इन तीन तत्वों से प्रभावित होता है, संरचना, प्रक्रम और अवस्था से। इन्होंने इसको क्या बोला गया, डेविस की तिकड़ी बोली गई, अर्थात डेविस का त्रिकट कह सकते हैं या ट्री ऑफ डेविस के नाम से भी इसको जानते हैं। तीन प्रोसेस में इन्होंने बताया। अब लेकिन इसके आधार पर हमें देखना है कि आखिर जो इन्होंने बताया है, संरचना है, प्रक्रम है, प्रोसेस है, ये काम कैसे करते हैं, इनके हमें आइए हम उसके बारे में हम समझते हैं कि आखिर एक सबसे पहले आप याद रखिए कि किसी भी पर्वत का निर्माण होता है तो संरचना होती है, कैसे किसी चीज़ का निर्माण हुआ तो कैसे निर्माण हुआ। निर्माण किसी पर्वत का दो तरीके से हो सकता है, वलन के आधार पर और भ्रंशन के आधार पर, अर्थात अंतर्जात और बहिर्जात बलों के इसमें मुख्य भूमिका होती है। या तो कि आप देखते हैं किसी अंतर, किसी अंदरूनी ताकत की वजह से कोई क्या होता है, पर्वत या पहाड़ क्या होता है बन जाते हैं। जैसे हिमालय को हम लोग देखते हैं, हिमालय के निर्माण की प्रक्रिया के दौरान जब हम देखेंगे तो हमें देखने को मिलता है कि जो टेथिस भूसन्नति थी वो ऊपर की ओर उठ गई। इस कहने का मतलब यूरेशियाई और आप देखेंगे यूरेशिया और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेटों के टकराव से क्या हुआ, हिमालय का निर्माण हुआ। तो ये हम लोग पढ़ते हैं कि हिमालय का क्या हुआ है, उससे निर्माण हुआ है। लेकिन अब क्या हो गया, निर्माण हो गया। निर्माण होने के बाद में क्या होगा, उसमें प्रोसेस चलेगी। प्रोसेस का मतलब क्या है, प्रोसेस का मतलब यही है कि उसमें सीधी बात है, अगर जो कोई पर्वत है तो उसमें बारिश वगैरह भी होगी, उसमें नदियां वगैरह भी निकलेंगी, किसी रेगिस्तानी क्षेत्र में तो उसमें पवनों का भी प्रभाव हमें देखने को मिलेगा। सब कुछ उसके अपरदन करने पर आतुर है। मतलब अर्थात कहने का मतलब यही है कि चाहे वो नदी हो, चाहे वो पर्वत हो, नदियाँ क्या करेंगी, पर्वतों को धीरे धीरे काटना शुरू करेंगी, चाहे पवने हो, पवने भी क्या करेंगी। आप देख लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे आप ले लीजिए एटलस पर्वत श्रेणी को आप ले लीजिए। एटलस पर्वत श्रेणी में जब आप देखेंगे तो वहाँ पे कोई नदी वगैरह कुछ खास है नहीं, जो भी है सब न, किसकी दया पर है, सब कुछ वहाँ के पवनों की दया पर है। धीरे धीरे वो भी टूट रहा है, बिखर रहा है। तो उसकी कहने का मतलब ये है कि उसके प्रोसेस में बहुत सारी भूमिकाएं होती हैं। प्रोसेस में आप देखेंगे तो उसमें किसी नदी का भी योगदान हो सकता है, किसी आप देखेंगे तो किसी हिमानी क्षेत्र का भी, ग्लेशियर का भी योगदान हो सकता है और नदियों का भी होता है, और इन सब का योगदान होता है। वो प्रोसेस चलता है। प्रोसेस का मतलब है कि पूरी प्रक्रिया उसके एक पर्वत पे कौन-कौन सी प्रक्रियाएं चल रही हैं आखिर उसको उसके अपरदन को लेकर के। तो हम एक नॉर्मल में हिमालय क्षेत्र के पर्वत को लेंगे तो उसके अपरदन में हमें देखने को मिलेगा तो कौन उसका अपरदन कर रहा है, तो हिमालय का अपरदन कौन कर रहा है, हिमालय की नदियां कर रही, गंगा वगैरह क्या करें, उसका धीरे धीरे अपरदन करें, उसको प्रोसेस चल रहा है। हिमालय एक तरफ बन भी रहा है और एक तरफ अपरदन भी रहा है, लेकिन बनने की प्रक्रिया को अभी हम इसमें नहीं लेंगे क्योंकि यही क्या होगा आगे चल करके डेविस के इसकी आलोचना इसी आधार पर की जाएगी। तो हमें आगे कि जब हम प्रोसेस को आगे हम देखेंगे तो डेविस के आलोचना के बारे में पढ़ेंगे कि पेंक वगैरह इसकी आलोचना क्यों करते हैं, कारण क्या है, तो उनके बारे में हम देखेंगे। इन्होंने बताया डेविस ने कि एक क्या होती है, उसका एक प्रोसेस चलता है, प्रोसेस के बाद में उसकी एक अवस्था होती है कि उस अवस्था में आप देखेंगे कि युवा अवस्था है, प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था में चलते हैं। तो इन्होंने ये बताया कि तीन अवस्थाएं हैं और ये जो इसके क्या है कि निर्माण एवं विकास में जो लैंडस्केप के निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक हैं वो ये तीन कारक हैं। लेकिन अब आइए हम देखते हैं कि आखिर इसमें इन्होंने जो बताया कि ये जो युवा अवस्था है, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था, इसका इसका आखिर की जो तीनों अवस्थाएं इनको हम कैसे डिसाइड करेंगे कि ये कौन-कौन सी अवस्थाएं हैं और कैसे कैसे किसका अपरदन होता है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले मैं इस डायग्राम से बताने की आपको कोशिश करूंगा कि आप जो ये मैंने इधर डायग्राम बना रखा है, इसमें ये डायग्राम जो है इसी पर आधारित है, जो ये फिगर है इसी पर आधारित ये डायग्राम है। इसके समझने के बाद हम इसको बिल्कुल आसानी से समझ सकते हैं इनकी अवस्थाओं के बारे में कि युवावस्था क्या है, प्रौढ़ावस्था क्या है और वृद्धावस्था क्या है और ये निर्माण की प्रक्रिया आखिर कौन सी बला है, इसके बारे में भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले मान लीजिए कोई पर्वत है, कोई भी पर्वत है। पर्वत जब कोई होता है तो पर्वत पर सीधी बात है उसमें से नदियां निकलती हैं और नदी निकलेगी, पानी की बारिश हो कुछ भी हो, नदियां आप कहीं भी आप देखिए, किसी आप पुराने हैंडपंप पे चले जाइएगा जिसमें किसी से भी पानी रिस रहा है, बूंद बूंद भर अगर जो पानी रिस रहा है तो नीचे गड्ढा कुछ वर्षों में कर जरूर देगा। तो कहने का मतलब यह है कि सीधी बात है, जब बारिश का पानी हो चाहे नदी का पानी हो, जब कहीं पर गिरेगा तो वो अपरदन तो जरूर करेगा। तो इसी तरीके से जब नदियां बहती हैं तो नदियां बहने की अवस्था में क्या करती हैं, आसपास की एक खाई सी बना देती हैं और खाई बनाने के बाद में क्या करेंगी, उसका अपरदन करना शुरू करेंगी। इसी को हम लेकर के चलेंगे।
तो आइए देखते हैं ये क्या है। ये एक मान लीजिए पहले कोई एक ऐसा पूरा क्या रहा होगा, पर्वत रहा होगा, फिर यहाँ से कोई नदी निकली होगी। नदी जब निकलेगी तो आसपास के क्षेत्रों में क्या करेगी, अपरदन करना शुरू करेगी। अपरदन करने के बाद में एक गहरी खाई सी बना लेगी। वो खाई क्या होगी, वो नदी की खाई हो जाएगी। देखिए जैसे वी आकार की घाटी वगैरह आप पढ़ते हैं तो वो हो जाएगी। तो ये क्या है, ये एक इस, इसके उस तरफ भी एक क्या हो सकती, खाई हो सकती है। इसके उस तरफ भी क्या है, खाई है, उस तरफ भी खाई। जैसे यहाँ पे एक नदी बह रही है, ये मैंने बताया, देखिए क्या है, ये नदी है। ये पहले नदी कहीं यहाँ बहती होगी, अपरदन करते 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 नीचे घाटी में बहना शुरू कर दी है। ये नदी क्या हो गई, घाटी में बहना शुरू कर दी है। जब ये नदी घाटी में बहना शुरू कर दी है, काफी नीचे बह रही है, तो ये क्या होगा, ये इसका क्या हो गया, ये ये इसका कह, कह सकते हैं गार्ज वगैरह, ये वी आकार की घाटी जो इसने बनाया है, ये घाटी हो गई। लेकिन इस घाटी के आप देखेंगे एक पॉइंट इसका क्या होगा, नीचे की होगी, मतलब जो नदी की तली होगी जिसमें वो अपरदन कर रही है। नदियों के अपरदन की मैं बात करूं तो एक तो सीधी बात है, नदी का जो सबसे निचला हो, हिस्सा होगा वहां पे क्या होगा, अपरदन वो अपनी नीचे की अवस्था को क्या करेगी, वो इसको इस शेप में लाने की कोशिश कर रही होगी कि वो कुछ दिनों बाद जो ये वाला पोर्शन है इसका और अपरदन हो जाए, नदी घाटी और गहरी हो जाए, ये धीरे धीरे नीचे अपरदन करना शुरू कर दी। तो इसका एक पॉइंट जो होता है जिसको हम बोलते हैं, जो मैंने बताया है, कर्व कह सकते हैं या वक्र कह लीजिए, लोअर वक्र है अर्थात निचला वक्र है, ये एलसी इसको मान लीजिए। जो नदी की तलहटी है, जो बिल्कुल नदी की तलहटी है, उसको हम मान लेते हैं एलसी है, एलसी अर्थात लोअर कर्व, तो ये एलसी मान लेते हैं। नदी की घाटी को जो सबसे निचला हिस्सा है उसको हमने मान लिया एलसी है, लोअर कट, लोअर कर्व है, ये एलसी हो गया। अब एलसी के बाद में ये नदी की घाटी है और उसके बाद में जब एक पूरी घाटी को या कहीं कि पूरे पर्वत को जब आप देखेंगे, इस पर्वत को आप जब देखेंगे तो इसमें सबसे निचला हिस्सा जहां तक आप दृश्यमान निचला हिस्सा आपको कहां तक दिखेगा, नदी की घाटी ही होगी सबसे निचला हिस्सा। सबसे ऊंचा हिस्सा आपको कहां दिखेगा, आप इस मैप में देखें, मतलब इस फिगर में आप देखें तो इस पूरे फिगर में आपको सबसे ऊंचा हिस्सा कहां पे दिखेगा। इस फिगर में आप देखें तो सबसे ऊंचा हिस्सा आपको कहां दिखेगा, देखिए आप इसको, जहां पे सबसे ऊंचा हिस्सा आपको कहां दिख रहा है। सीधी बात है कि सबसे निचला हिस्सा जो दृश्यमान है वो यहाँ पे है, जिसको मैंने एलसी नाम दिया है। तो सबसे ऊपर का हिस्सा अर्थात अपर कर्व जो होगा वो सीधी बात है यहाँ कहीं होगा, ये मान लेते हैं हम यूसी है, अपर कर्व है, ये क्या हो गया यूसी हो गया, अर्थात सबसे हाईएस्ट बिंदु जो है या उसको हमने बोल दिया यूसी। याद रखिएगा, इनको ध्यान रखिएगा, एक हो गया एलसी, एक हो गया यूसी, दोनों के सापेक्ष आप लेंगे तो कह सकते हैं इन दोनों के बीच में दूरी को ही मैंने ये दूरी बना दी है, अर्थात यूसी और एलसी के बीच की दूरी ये है। आप देख लीजिएगा अभी किसके बीच में कहां दूरी घटेगी कहां बढ़ेगी, इसको अभी हम जिक्र आगे करेंगे। ये मैं पर्वतों की अवस्थाओं के बारे में आपको जिक्र करूंगा।
तो ये बात आपको समझ में आई, किसी पर्वत का ऊपरी हिस्सा क्या कहलाता है, यूसी अर्थात अपर कट, निचला हिस्सा क्या कहलाता है, लोअर कर्व अर्थात एलसी। ये निचला बिल्कुल तल है, नदी की तलहटी जहां पर एक अपरदन कर रही है उसको हम देखते हैं। अब आइए देखते हैं कि इस फिगर के माध्यम से इसको समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये क्या चीज़ है। हम लोग सब लोग सी लेवल पे इसको आकलन करेंगे, सी लेवल अर्थात समुद्र तल से इसको हम समझेंगे। नदियां क्यों बहती हैं, सीधी बात है नदियां इसलिए बहती हैं क्योंकि वो अपने आधार तल को प्राप्त करना चाहती हैं। जिस दिन नदी अपने आधार तल को प्राप्त कर लेगी तो सीधी बात है वो किसी तरीके से अपरदन वगैरह नहीं करेगी, वो सीधा नॉर्मल बहती रहेगी, आधार तल बिल्कुल प्राप्त हो जाएगा तो नदी का बहना बंद। तो सीधी बात है फिर वो क्या करेगी, हो सकता है समुद्र का लेवल डाउन हो जाए, कुछ ऐसी स्थिति हो तो वो फिर अपना मार्ग चेंज करेगी या ऐसी कंडीशन बनेगी। तो आइए देखते हैं, क्योंकि सीधी बात यहाँ से आप पानी डालिए, पानी डालेंगे तो नदी पानी अगर जो सरफेस एरिया बराबर है तो पानी नहीं बहेगा। क्या क्यों बहेगा, या तो फिर पानी का वहाँ पे वॉल्यूम इतना ज़्यादा हो जाए तब बह जाएगा, या तो फिर आप एक या मान लीजिए थोड़ा सा पानी डालिए तो क्या कहेगा वहीं पे रुक जाएगा। लेकिन जब आप पानी को ढाल पर डालेंगे तो चाहे कितना भी पानी वो नीचे की ओर बहेगा जरूर, अर्थात वो इसलिए बह रहा है क्योंकि तो ढाल वैसी है, वो उसको काट देना चाहता है, उस ढाल को खत्म कर देना चाहता है। वो जैसे ही ढाल खत्म होगी बहना क्या होगा, पानी वहीं रुक जाएगा। तो उसी आधार पर हम इसको देखेंगे। सबसे पहले हम निर्माण देखते हैं, आखिर किसी भी पर्वत का निर्माण कैसे होता है। निर्माण के लिए मैंने बताया है कि जो डेविस थे उन्होंने बताया कि जब पर्वत का पहले क्या होता है, निर्माण होता है। पर्वत का क्या होगा, पहले निर्माण होगा। निर्माण की प्रक्रिया में उसमें आप देखेंगे तो अंतर्जात बहिर्जात बल होंगे, किसी आप देख लीजिए कोई प्लेटें वगैरह टकराएंगी, उससे क्या होगा, पर्वत का निर्माण होगा। जब पर्वत का निर्माण हो जाएगा तो एक अवस्था ऐसी होगी कि पर्वत का निर्माण क्या होगा, रुक जाएगा, और फिर उसकी जो दूसरी प्रोसेस है अर्थात युवा अवस्था उसकी वहां से शुरू हो जाएगी। फिर उसमें नदियां बहना शुरू होंगी। जब नदियां बहना शुरू हो जाएंगी तब आप देखेंगे कि जब नदियां बहना शुरू हो जाएंगी तब क्या होगा, नदियां जब बहना शुरू हो जाएंगी तो उसमें अपरदन करना शुरू करेंगी। जब नदियां उसमें अपरदन करना शुरू करेंगी तो क्या होगा, आइए देखते हैं। अब सीधी बात है, मान लीजिए जैसे यहाँ पे कोई नदी बह रही है, पानी बारिश का हुआ, नदी बह रही है, तो नदी कहाँ अपरदन यहाँ पे ज़्यादा करेगी कि ऊपर की घाटी में अपरदन करेगी। सीधी बात है नदियाँ यहाँ पे नीचे ज़्यादा अपरदन करना शुरू करेगी, नीचे अपरदन करेगी। तो जब नदियाँ नीचे की ओर अपरदन करेंगी तो ये कर्व देखिए आप, ऊपर की ओर ये जो यूसी है अर्थात यूसी है ये बिल्कुल वैसे ही बना रहेगा। इसमें अपरदन अर्थात नदियों की जो युवावस्था होती है उसमें यूसी में कोई परिवर्तन हमें देखने को खास नहीं मिलता है। लेकिन जो एलसी होता है, जो लोअर कट होता है, वो धीरे धीरे क्या होता है, नीचे नीचे डाउन होता चला जाता है, क्योंकि नदियां क्या कर रही हैं अपनी तली में सीधे सीधे शीर्ष रूप में क्या कर रही, कटाव करती चली जा रही हैं। तो जो यूसी के बीच में मान लेते हैं, पहले यूसी की जो दूरी थी मान लेते हैं हम कितनी थी, हजार मीटर थी।
और इसकी मान लेते हैं जो दूरी थी अर्थात सी लेवल से, जो इसकी दूरी थी मान लेते हैं 500 मीटर थी, तो इसकी और इसकी दूरी कितनी हुई बताइए, हजार में से 500 घटा दीजिए 500 हो गई। अर्थात यूसी और एलसी के बीच में जो डिफरेंस हो गया वो कितना हो गया, 500 मीटर का हो गया, 500 मीटर का हो गया। लेकिन एलसी का और अपरदन हो गया, क्योंकि मैंने बताया नदी क्या कर रही, इसका अपरदन कर रही। अब जब पहले जो यूसी यहाँ था, एलसी यहाँ था, वो एलसी कहाँ गया, यहाँ आ गया। अब एलसी की जो दूरी थी वो कितनी होगी, 300 हो गई, या मान लेते 400 रह गई। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई 400 थी, पहले 500 थी, 400 हो गई। तो इन दोनों के बीच में दूरी क्या होगी, 600 मीटर हो जाएगी। तो यही मैंने बताया है कि जो यूसी की दूरी होती है अपर कट, जब किसी नदी के ऊपर बारिश होगी, ये नदी बहेगी तो अपनी घाटी को ज्यादा काटेगी, ऊपर का जो पोर्शन होगा किसी ऊपर की जो बिल्कुल जो कहते हैं वाटर डिवाइड का जो काम करती है, जलभाजक का, विभाजक का, क्योंकि इसी तरीके से यहाँ पे भी होगा। तो जो ये वाला पोर्शन होगा, यहाँ पे भी एक नदी ऐसे बह रही होगी, तो ये वाला जो पोर्शन होगा ये क्या करेगा, ये बिल्कुल वैसे ही शीर्षावस्था में बना रहेगा, उसमें किसी तरीके का कोई चेंज वगैरह कुछ खास नहीं होगा। बारिश के पानी से थोड़ा बहुत चेंजेस आएंगे, नहीं भी उसमें कुछ खास परिवर्तन नहीं आएगा। तो जो ये क्या होगा, ये पोर्शन जो है, ये यूसी का जो एरिया है ये बिल्कुल वैसे ही बना रहेगा। ये मैं टाइम को दिखा रहा हूं, याद रखिएगा। ये मान लेते हैं ए है, ये है बी है, ये वाला पोर्शन क्या है, सी है। ए से सी ऊंचाई दिखा रहा है, ए से बी जो है वो टाइम दिखा रहा है। तो इस टाइम में हम देखेंगे तो एलसी का क्या हो रहा है, धीरे धीरे मान लेते हैं यहाँ पे जो दूरी थी ये थी 500 मीटर, एलसी और यूसी के बीच में दूरी, तो यहाँ पे कितनी हो जाएगी, 600 मीटर। क्यों? क्योंकि यूसी बिल्कुल उसी तरीके से एलसी डाउन हो गया, तो एलसी का कर्व क्या होगा, धीरे धीरे डाउन होता चला जाएगा। फिर दूसरी जो स्टेज आएगी जिसके हम जिसमें हम बोलते हैं मेच्योर स्टेज या प्रौढ़ावस्था जो होती है, उसमें क्या होगा, नदी सीधी बात है अपने आधार तल को काटते काटते नदी की जो स्टेज होगी वो क्या होगी, यहां तक पहुंच जाएगी। तो नदी जब यहां तक पहुंच जाएगी तो क्या होगा, नदी फिर इधर उधर काटना शुरू करेगी, इधर उधर काटना शुरू कर देगी। जब इधर उधर काटेगी तो सीधी बात है कि वो अब बारिश वगैरह का पानी जो होगा ये सब होगा, ये सब इसको धीरे धीरे तोड़ना शुरू कर देंगे। फिर इसके बीच में भी दूरी क्या होगी, ये भी चट्टान क्या होगी, ऊपर जो खड़ी हुई थी ये सीधे सीधे कम होती चली जाएगी। फिर यहाँ से इस तरह आएगी, फिर यहाँ से इस तरह आ जाएगी, ये भी क्या होगी, धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। तो जब ये वाला पोर्शन धीरे धीरे कम हो जाएगा, आइए देखते हैं इसको। पहले ये था ऊपर की ओर, देखिए ये डॉटेड लाइन ये हो गई, फिर धीरे धीरे यहाँ पे कम हो गया। तो यूसी और एलसी के बीच में दूरी क्या होगी, काफी कम होती चली जाएगी। तो इसलिए देखिए ये वाली जो लाइन है अभी तक यहाँ तक तो सीधी बनी हुई है, लेकिन फिर अब ये डाउन होगी और इधर तरफ ये वाली डाउन हो रही है, फिर ये क्या होगी, ये वाली भी इस तरह जाएगी, इसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं दिखेगा, लेकिन ये वाली जो है ये बहुत तेजी से डाउन हो रही होगी नीचे की ओर। देखिए मैंने बताया है क्योंकि ये वाली भी डाउन होती चली जा रही है, अर्थात प्रौढ़ावस्था में यूसी और एलसी के बीच की दूरी क्या होती, धीरे धीरे कम होती चली जाती है। अब इससे रिलेटेड और भी चीज़ों को मैं देख लूँ, फिर आगे वृद्धावस्था पे आएंगे। कुछ पॉइंट इसके लिखे हुए हैं, इनको याद रखिए, जो मैंने बताया बिल्कुल वही है, कुछ स्पेशल इसमें कुछ है नहीं। आइए देखते हैं, शीर्षस्थ कटाव होगा किसमें, यूसी में, सॉरी युवावस्था में या यूथ स्टेज में। पहले आइए देखते हैं, पुराना फिगर याद रखिए, ये वाला ऐसे है, इसको आप याद रखिए, इसको हम देखते हैं। ये यहाँ पे था यूसी, ये था एलसी, ये था यूसी। युवावस्था में क्या होगा, शीर्षस्थ कटाव होगा, अर्थात ये पहाड़ी है इसका इस तरह से कटाव होना शुरू होगा। जब ये कटाव होगा तो धीरे धीरे मैंने बताया कि ये वाला पोर्शन धीरे जाएगा, दूरी बीच में बढ़ेगी। तो देखिए वही मैंने जो मैं बता रहा हूँ वही बातें बता रहा हूँ, वही नीचे लिखी हुई। शीर्षस्थ कटाव होगा, पर्वत ऊंचे होंगे। पर्वत ऊंचे का मतलब क्या है, ये नदी नीचे होगी तो पर्वत क्या होंगे, काफी ऊंचे दिखना शुरू हो जाएंगे, पर्वत ऊंचे होंगे। पर्वतों में तेज ढाल होगा, देखिए मैंने दिखाया ना, पर्वत देखिए काफी और नीचे गहरा होगा तो पर्वत का तेज ढाल हो जाएगा। बीहड़ों का निर्माण होगा, चंबल घाटी जैसे खूब बीच बीच में क्या होंगी नदियों की, जब ज़्यादा कटाव हो जाएगा तो घाटियां जितनी गहरी हो जाएंगी बीहड़ जैसा दिखने लगेगा। वी आकार की घाटी का निर्माण होगा, आप देख लीजिए वी आकार घाटी हो गई। यूसी में कोई परिवर्तन नहीं होगा, मैंने बताया अभी यूसी में कोई परिवर्तन नहीं, देख लीजिए यूसी वैसे ही रहेगा, परिवर्तन सिर्फ एलसी में होगा। पर्वतों में तेज ढाल, यूसी और एलसी में दूरी बढ़ेगी, मैंने बताया अभी एग्जाम्पल के तौर पे। ये मान लीजिए हजार है, ये पाँच सौ है, लेकिन जब अपरदन हो गया नीचे की ओर तो ये हो गया छः, ये इसके बीच की जो दूरी थी वो हो गई चार सौ, तो इसके बीच में दूरी कितनी हो जाएगी, छह सौ हो जाएगी। अर्थात यूसी और एलसी के बीच में दूरी क्या होगी, बढ़ जाएगी। बिल्कुल इसी तरीके से जैसे यहाँ पाँच सौ मीटर मैंने बताया, यहाँ पे छह सौ बता दिया, वही हो गया। जलप्रपात समाप्त हो जाएंगे। जलप्रपात कैसे समाप्त हो जाएंगे, जब नदी बहेगी, सीधी बात है, मान लीजिए जैसे ये कोई पर्वत है, ये कोई पर्वत है, यहाँ पे कोई जलप्रपात सा है, फिर यहाँ नदी नीचे गिर रही है, इस तरीके से फिगर कुछ इस तरीके से समझिए। ये हो गया पर्वत, यहाँ से कुछ जलप्रपात झरने जैसा गिर रहा है, लेकिन जब ये पर्वत ही पूरा कट गया, पर्वत की जो घाटी थी ये वाली घाटी नीचे की यही पूरी कट गई तो जलप्रपात बचेगा? जलप्रपात वगैरह का सब क्या होगा, नष्ट हो जाएंगे, जलप्रपात उसमें नहीं बचेंगे। तो यूज अर्थात क्या हो गया, जलप्रपात क्या होंगे, समाप्त हो जाएंगे, बीच कुछ छोटी मोटी झीलें वगैरह सब खत्म होती चली जाएंगी, छिपरिका वगैरह जो कुछ है सब खत्म, जलप्रपात क्या होंगे, समाप्त हो जाएंगे, नदियां क्योंकि नीचे आ रही हैं। अब प्रौढ़ावस्था की बात करेंगे तो नदी क्या होगी, आधार तल को प्राप्त कर लेगी, मैंने बताया है। अभी नदी क्या होगी, बिल्कुल नीचे आ जाएगी और नदी क्या होगी, यहाँ पे बहना शुरू कर देगी। कहाँ पे, अपने आधार तल पे, नदी का जो भी आधार तल होगा वहां पे बहना शुरू कर देगी, आधार तल को प्राप्त कर लेगी। अब यूसी में वर्षा से कटाव प्रारंभ हो जाएगा, अर्थात जो बारिश होगी तो इसका जो अपर कर्व है अर्थात ऊपरी वाला हिस्सा जो है पर्वत का, उसमें क्या होगा, कटाव होना शुरू हो जाएगा। एलसी के मध्य की दूरी कम होगी, अर्थात एलसी और यूसी है, यहाँ पे एलसी और यूसी, के मध्य की दूरी कम होगी, नदियाँ क्षैतिज कटाव करेंगी। अब नदियों की बिल्कुल नीचे अवस्था में आ गई तो कहाँ काटेंगी, नदियाँ अपने इधर दाएँ बाएँ काटना शुरू करेंगी, क्षैतिज कटाव ज़्यादा होगा और नदियाँ निक्षेपण करना शुरू करेंगी, क्योंकि यहाँ से जो कुछ काटी हैं ले जाके कहाँ करेंगी, इधर उधर डिपॉजिट करना शुरू कर देंगी। तो ये क्या होती है, इसकी प्रौढ़ावस्था होती है। प्रौढ़ावस्था के बाद की अवस्था जो आती है वो ओल्ड स्टेज होती है, जिसको हम बोलते हैं वृद्धावस्था। अब वृद्धावस्था में क्या होगा, वृद्धावस्था में बाढ़ के मैदान का निर्माण होगा। जब क्योंकि यहाँ से नदियाँ बही हैं तो बाढ़ के मैदान इधर उधर डिपॉजिट इधर उधर करेंगी, बाढ़ के मैदानों का निर्माण होगा, कहीं कहीं पे ले जाकर निक्षेपित करेंगी और जलोढ़ मृदा आकर के वहाँ पे रहेगी। समतल प्राय मैदान बनेंगे, क्योंकि आइए अब इसको समझते हैं, समतल प्राय मैदान क्या है इसको समझ लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट। ये फिगर मैं मिटा दे रहा हूँ, आइए इसको देखते हैं। समतल प्राय मैदान क्या होता है आइए देखते हैं। जैसे मान लीजिए कभी नदी कहीं किसी पर्वत इतना बड़ा था, नदी इसका अपरदन करते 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 कुछ इस तरीके से कर दी कि पर्वत बिल्कुल खत्म हो गया। वहां पे सीधे क्या हो गया, ये कोई भूखंड हो गया, यहाँ पे पर्वत है, यहाँ पे पर्वतों काट पीट के पूरा क्या किया, प्लेन कर दिया, समप्राय पेनी प्लेन बोलते हैं, पेनी प्लेन अर्थात समतल प्राय कर दिया इसको। लेकिन समतल प्राय मैदान हो जाएंगे, अर्थात पर्वत क्या होंगे, पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगे, नदियां क्या करेंगी, अपने आधार तल को प्राप्त कर लेंगी, क्षैतिज अपरदन भी खत्म हो गया, सब कुछ क्या हो गया, इक्वल में हो गया। तो उसको क्या बोला गया, समतल प्राय मैदान की संज्ञा दे दी गई। लेकिन समतल प्राय अर्थात पेनी प्लेन जो है, इसमें भी बीच बीच में हमें क्या होंगे, छोटे छोटे चट्टाने जो है हमें देखने को मिलेंगी। अर्थात समतल प्राय मैदान में भी हमें छोटे छोटे जो पर्वत देखने को मिलते हैं उनको मोनाड नाग बोलते हैं। मोनाड नाग क्या है, अर्थात समतल प्राय मैदान या समतल प्राय मैदान में छोटी छोटी चट्टानें जो हमें देखने को मिलती हैं, जो उभरी हुई, जो किसी अतीत की चट्टान या कहीं पर्वत का कह सकते हैं अवशेषी अंग मात्र रह जाती हैं, उनको मोनाड नाग की संज्ञा दे देते हैं। छोटी छोटी चट्टानें में देखने को मिलती वृद्धावस्था में। फिर दोनों कर्व क्या होते हैं, देखिएगा मिलेंगे नहीं दोनों कर्व आपस में, याद रखिएगा, लेकिन बिल्कुल आकर के इक्वल में आ जाते हैं। और क्या होते हैं, ये इसी तरीके से रहता है, क्योंकि ये मैंने इनको मिलाया क्यों नहीं, आइए इनको देख लें, दोनों कर्व को मैंने मिलाया नहीं है, एक है यूसी एक है एलसी। यूसी जो है वो नदी है, एलसी जो है एलसी जो है वो नदी है, और यूसी जो है, यूसी किसी पर्वत की ऊंचाई है। एलसी हमेशा, क्योंकि नदी की हमेशा गहराई कुछ ना कुछ हमेशा रहती है, एलसी यूसी कभी आपस में मिल नहीं सकते। अर्थात क्योंकि नदी जो है, क्योंकि नदी की जो गहराई वो तो हमेशा गहराई रहेगी ही रहेगी, क्योंकि अगर पर्वत को काटेगी तब भी पानी की तो गहराई रहेगी रहेगी, इसलिए एलसी और यूसी कभी आपस में मिलते नहीं है, लेकिन एक समकक्ष में कह सकते हैं यहाँ पर आ जाते हैं। फिर यही क्या होगी, आगे नॉर्मल में नदी आगे बहना शुरू हो जाएगी। ये तो हो गया डेविस। डेविस का जो नजरिया था काफी ज्यादा वृहद था। इन्होंने जिन चीजों को देखा, जो कुछ देखा उन्होंने अपने सामने आने वाले पर्वतों पर हर जगह पे इनको स्थापित कर दिया। लेकिन इनमें जो भी चीज़ें प्रोसेस हो, चाहे वो आप ले लीजिए प्रोसेस हो, प्रक्रम हो, अवस्था हो, जो कुछ है सब एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। सब जो भी चीज़ें हैं, आज प्रोसेस हो, चाहे स्ट्रक्चर हो, चाहे स्टेजेस हो, ये एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। उसके ऊपर भी कह सकते हैं जो वायु जो आप देखेंगे वायुमंडल का या कहें कि एटमॉस्फेयर का बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। अगर जो किसी आप मान लीजिए जैसे किसी आप भूमध्य रेखीय क्षेत्र में देखेंगे तो वर्षा ज़्यादा होती है, तो वहाँ पे वर्षा क्या होगी, अर्थात जो प्रोसेस होगा स्ट्रक्चर पे हावी हो जाएगा, अर्थात वर्षा होगी और वहाँ पे धूप तेजी से होगी। लेकिन जब आप किसी मान लीजिए किसी साइबेरियन क्षेत्र में आप देखेंगे, साइबेरियन क्षेत्र में ना तो वहाँ पे वर्षा होती है, ना तो वहाँ पे कोई सूरज की किरणें सीधी पहुँचती, तो वहाँ पे जो होगा संरचना प्रोसेस पर हावी होगी। तो जो संरचना प्रोसेस पर हावी होगी, इनको आप याद रखिएगा कौन किस पे कहाँ पे। हम एक एक जगह को पर्टिकुलर, क्योंकि ज्योग्राफी की तुलना, जब आप किसी को ज्योग्राफी को तुलनात्मक अध्ययन करते हैं तो हर जगह में अलग अलग चीजें, आपको कॉन्सेप्ट वही है लेकिन आपको स्थिति के अनुसार उसको चेंजेस उसमें लाने पड़ेंगे। क्योंकि आप देखते होंगे यहाँ पे गर्मी हो रही है, कहीं ठंडी हो रही है, है तो भौगोलिक सब कुछ, लेकिन यहाँ पे गर्मी कहीं ठंडी, कहीं बरसात हो रही होगी तो कहीं पे पत्थर भी पड़ रहे होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि बस आपको उसी के अकॉर्डिंग जैसे वहाँ के जो तत्व हैं, अर्थात जो प्रोसेस के अकॉर्डिंग जो वहाँ पे जो भी तत्व होंगे अर्थात कारक जो होंगे, उनको मैं कारक पे ध्यान देना होगा कि कारक वहां पे कैसे हैं, कि कौन से कारक कहां पे कैसे प्रभावित कर रहे हैं। बस यहीं पे क्या होता है, डेविस की आलोचना होनी शुरू हो जाती है। डेविस की आलोचना करते हैं आने वाले साइंटिस्ट जो है पैंक, वो क्या करेंगे आइए देखते हैं। इन्होंने बताया था कि जो निर्माण की प्रक्रिया होती है वो निर्माण की प्रक्रिया के दौरान ही क्या होता है, उसके बाद ही क्या होती है, इनकी अवस्थाएं स्टेजेस आती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, हिमालय अभी भी बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन क्या इसमें वहाँ पे स्टेजेस नहीं है, युवावस्था प्रौढ़ावस्था या कहें कि वहाँ पे प्रोसेस नहीं हो रहा, हो रहा है। अर्थात हिमालय को आप जब गौर से देखेंगे तो नदियां वहां से निकल रही, हिमालय का अपरदन भी हो रहा है, जौड़ के मैदान भी बने, हिमालय ऊपर उठता भी चला जा रहा है। तो लेकिन इनका यहीं पे क्या हो जाता है, खंडन हो जाता है। इन्होंने बताया कि पहले निर्माण होगा, फिर जो होगा ये प्रोसेस की प्रक्रिया आगे शुरू होगी, युवावस्था प्रौढ़ावस्था, फिर प्रोसेस होगा। पहले स्ट्रक्चर होगा अर्थात संरचना बन जाएगी, फिर प्रोसेस होगा, इन्होंने बताया। लेकिन ऐसा नहीं है कि निर्माण अर्थात स्ट्रक्चर के साथ साथ में प्रोसेस होता रहता है, ऐसा बताया गया। दूसरा इन्होंने बताया जब वृद्धावस्था आती है उसके बाद में सब कुछ खत्म हो जाता है, अर्थात चट्टान खत्म हो जाती है। लेकिन इसमें भी आप गौर करने वाली बात यही है कि अगर जो यहाँ पे वृद्धावस्था यहाँ पे आ गई, लेकिन जो किस वजह से उसका निर्माण हुआ था, अर्थात किसी पर्टिकुलर आप देखेंगे तो किसी पर्वत का निर्माण क्यों हुआ था, आखिर यहाँ पे कुछ ना कुछ तो जरूर यहाँ पे कुछ प्रोसेस अर्थात संरचना कुछ हुई होगी, अंतर्जात बहिर्जात बल बने होंगे। तो अगर जो यही अंतर्जात बहिर्जात बल जो इसको बना रहे थे यहाँ पे, अगर जो वही फिर से सक्रिय हो जाए वृद्धावस्था में, तो जो बूढ़ जो वृद्धावस्था थी वो क्या होगी, फिर युवावस्था में आ जाएगी। अर्थात यहाँ से कर्व फिर ऊपर की ओर उठ जाएगा और फिर यहाँ पे नदियां कुछ दूसरी तरीके से बनना शुरू हो जाएंगी। तो लेकिन जैसे दरअसल जब आप किसी चीज़ की खोज कर देते हैं तो कमी निकालने आपको उसमें 20 लोग मिल जाते हैं, लेकिन कमी का कहने मतलब यह है कि इसमें जो योगदान इन्होंने दिया था डेविस ने वो सही था, लेकिन आगे चल करके जब आप देखेंगे उनकी जो आप जो आलोचना जिस तरीके से की गई है वो भी कह सकते हैं अपने तथ्यों के आधार पर आलोचना उनकी की गई थी। तो ये सब प्रक्रिया थी। उन्होंने बताया कि सब कुछ प्रोसेस में चलता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें जो युवावस्था इन्होंने बताया है, युवावस्था ये भी एक प्रोसेस बताया कि इसमें समय इतना लगता है और ये चट्टान है, ऐसे चट्टान का भी स्वरूप होता है कि चट्टान कठोर है कि मुलायम है, कैसी है, ये सब कुछ। नदी आप मान लीजिए, जैसे मैंने अभी मैंने बताया था कि हम देखेंगे कि चट्टान कहाँ के, हम विषुवत रेखीय क्षेत्र की बात कर रहे हैं कि हम आर्कटिक क्षेत्र की रूस उसकी बात कर रहे हैं, सयान पर्वतमाला की बात कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हम देखेंगे कि हावी कौन है, प्रोसेस हावी है या फिर स्ट्रक्चर हावी है। जो हावी होगा उसी आधार पर हम उसको मैनेज कर देंगे। तो फिलहाल डेविस ने ऐसे बताया, आगे चल करके हम पैंक के बारे में बताएंगे, उन्होंने क्या इस पे अपना मत दिया था, उनके मत के आधार पर भी हम आगे चल करके जानकारी इकट्ठा करेंगे कि उन्होंने इसकी कैसे कह सकते हैं, इन्होंने कैसे उसकी आलोचना की थी, अर्थात डेविस के अपरदन चक्र सिद्धांत की। यही है, आप इसका फिगर याद रखिए, ये वाला फिगर काफ़ी इंपॉर्टेंट फिगर है, किताबों वगैरह में आपको यही देखने को मिलता है, इसलिए आपको उसको याद कर लीजिए। इसकी और सुविधाजनक समझने की वजह से इसको आप ए बी सी डी मैंने लिखा है, तो D E F G H I अपने हिसाब से आप सब कुछ डिसाइड कर सकते हैं। आप एग्जाम में लिखने के पर्पज से लिख सकते हैं कि ई और एफ कर्व, ई और एफ का अपर कर्व क्या होता है कि युवावस्था के दौरान क्या होता है, इसमें किसी भी तरीके के चेंजेस नहीं आते हैं। और आप लिख लीजिए, जैसे जी एच मैंने बताया, के और एल, इसको मान लीजिए के एल है, लेकिन युवावस्था के दौरान के और एल कर्व जो होते हैं वो धीरे धीरे डाउन होते रहते हैं ई और एफ के बीच में, और के एल और के बीच में दूरी क्या होती है, धीरे धीरे बढ़ती चली जाती है। लेकिन आगे चल करके आप देखेंगे तो एल और एम के बीच की जो दूरी होती है, एम के एम और एल कर्व जो होता है प्रौढ़ावस्था के दौरान में उसमें कुछ खास परिवर्तन नहीं होते हैं। लेकिन शीर्षस्थ आप देखेंगे किसी पर्वत की ऊंचाई पे अपरदन होने की वजह से एफ और एच कर्व क्या होता है, बहुत तेजी से नीचे आना शुरू हो जाते हैं। जो मैंने बताया उसको आप बिल्कुल उसी तरीके से अप्लाई करके उनको आप लिख सकते हैं। बाकी किताबों में मैटर बहुत सारा है, आप वहां से भी अपना मैटर निकाल सकते हैं, जैसे आपको सुविधा बने उसी तरीके से निकाल लीजिएगा। तो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। हमें इजाजत, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।